जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं जेमिनी मिथुन राशि के मंथली राशिफल के बारे में और अक्टूबर का महीना मिथुन राशि का कैसा जाने वाला है इसके बारे में चर्चा करेंगे। मिथुन राशि का अक्टूबर के महीने में मालव्य योग बन रहा है। पांच बड़ी खुशखबरियां मिथुन राशि को अप्रैल के महीने में मिलेंगी। अब वो पांच बड़ी खुशखबरियां क्या है, पंचम भाव में शुक्र का मालव्य योग क्या है, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले मिथुन राशि की मंथली कुंडली पे नज़र डाल लेते हैं। ये मिथुन राशि की मंथली कुंडली है। मंगल कहीं ना कहीं आपके लगन में बैठे हैं, थोड़ा हेल्थ के इशू क्रिएट करेंगे अक्टूबर में, फिर ये कर्क में चले जाएंगे ट्रांजिट होके। इसी प्रकार से चतुर्थ भाव में सूर्य, बुध और चंद्रमा और केतु चार ग्रह बैठे हैं, बुध आदित्य योग बन रहा है, इसका भी प्रभाव कहीं ना कहीं मिथुन राशि को मिलेगा। और पंचम भाव में तुला राशि के शुक्र मालव्य योग जो बना रहे हैं, इससे आपको पांच बड़े बेनिफिट मिलेंगे, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और दसम भाव के अंदर बारह जहां लिखा है वहां पर राहु बैठे हैं और गुरु आपके बारहवें भाव में जहां दो लिखा है वहां पर बैठे हैं, तो इसका क्या प्रभाव रहेगा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले मिथुन राशि की हेल्थ के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो हेल्थ के बारे में बात करें तो मिथुन आपकी राशि में ही मंगल बैठे हैं। एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक बिल्कुल नॉर्मल रहेगा। जिस रूटीन में आप काम कर रहे हैं उस रूटीन में काम करते रहेंगे, यहाँ पर सब कुछ नॉर्मल है। सोलह तारीख से लेकर और इकतीस अक्टूबर के बीच में जब मंगल का ट्रांजिट होगा तो थोड़ा सा मिथुन राशि को अग्नि भय यानी कि आग से थोड़ा बहुत खतरा रह सकता है। तो आग से संबंधित कोई भी वस्तु का पे आपको सावधानी बरतनी है। बाकी तो हेल्थ के लिए आ, कहीं ना कहीं अक्टूबर का महीना आपके लिए नॉर्मल ही रहने वाला है। बात करें मिथुन राशि के धन की स्थिति के बारे में तो धन की स्थिति में भाई बुध आदित्य योग का जबरदस्त प्रभाव मिथुन राशि जेमिनी में पड़ेगा। चार बड़े लाभ, चार कामों में आपको सफलता मिलेगी। पहला, आपको अक्टूबर के महीने में खासकर पाँच तारीख से लेकर और पच्चीस अक्टूबर तक कोई वस्तु क्रय विक्रय से आपको लाभ होगा। दूसरा, आप जो इन्वेस्टमेंट करेंगे उसमें आपको लाभ होता हुआ नजर आएगा। तीसरा, सरकारी रुका हुआ काम या मार्केट में फंसा हुआ धन आपको मिलता हुआ नजर आएगा। और चौथा, परिवार से या जान पहचान से या ऑफिस से आपको कोई बड़ा गिफ्ट भी अक्टूबर के महीने में मिलेगा। यानी धन के लिए बहुत ही अच्छी स्थिति अक्टूबर में रहेगी मिथुन राशि की। लेकिन कुछ खर्चे भी हैं मिथुन राशि के। मंगल के कारण देखा जाए तो कहीं ना कहीं आपका तेरह से लेकर इकतीस अक्टूबर के बीच में घर की रेनोवेशन पे खर्चा रहेगा या घर के लिए कोई वस्तु, कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम, परिवार के सदस्य के लिए कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम आप खरीद सकते हैं, तो कुछ धन आपका खर्च भी होगा। ओवरऑल धन के लिए बहुत ही अच्छा है। परिवार की स्थिति के बारे में बात करें तो परिवार भाव में सूर्य, बुध, चंद्रमा, केतु चार ग्रह बैठे हैं। चतुर्वर्गी वर्गीय योग बन रहा है, तो कहीं ना कहीं तीन प्रकार के आपको रिजल्ट अक्टूबर में मिलेंगे। पहला, माता पिता से कोई धन लाभ आपको मिल सकता है या माता पिता को कोई धन लाभ मिल सकता है अक्टूबर के महीने में। दूसरा देखा जाए तो परिवार के साथ में नदी, पहाड़ों, तीर्थ की यात्रा के प्लानिंग बन सकती है अक्टूबर के महीने में। तीसरा देखा जाए तो घर के अंदर सफ़ेदी, टाइल का, साज सज्जा का, बाथरूम का काम आप करवा सकते हैं, यानी मिथुन राशि का ये योग बन रहा है। और मित्रों, जो मैं मंथली राशिफल, साप्ताहिक राशिफल की भविष्यवाणियां करता हूं, आप पे कैसी बैठती है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर हमारा भी मार्गदर्शन करें। और यदि आप करियर में परेशान हैं, नौकरी नहीं मिल पा रही है, शादी नहीं हो पा रही, विदेश का वीज़ा नहीं लग पा रहा, विदेश से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, देश में बैठे हैं, विदेश में बैठे हैं, तो आप अपनी कुंडली को जरूर दिखाइएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, इसमें नाम, date of birth, time of birth, place of birth डालकर, यानी इस नंबर पे व्हाट्सएप करके छोटा सा हमने यूट्यूब की हिस्ट्री में सबसे छोटा शुल्क रखा है, वो शुल्क पे कर कर आप मुझसे टेलीफोनिक बात कर सकते हैं, अपने उपाय ले सकते हैं, यानी कि मंत्र का मंत्र साधना कर सकते हैं, मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं और मंत्रों से व्यक्ति को लाभ होता ही होता है और आप अपने उपाय कर सकते हैं। तो आपको टेलीफोनिक कंसल्टेंसी लेनी है। चलिए आप बात कर लेते हैं मिथुन राशि के संतान के बारे में। तो संतान के बारे में बात करें, पंचम भाव में तुला राशि के शुक्र विराजमान है अक्टूबर के महीने में, तो कहीं ना कहीं संतान की, खासकर बड़ी संतान की बल्ले बल्ले, यानी कि मालव्य योग बन रहा है। छोटी हो चाहे बड़ी संतान हो, उनको कोई बड़ा गिफ्ट मिलेगा या संतान की कोई इच्छा पूर्ति आप करेंगे या उनके मामा मामी करेंगे या कोई ना कोई रिश्तेदार संतान को कुछ दिलाने वाला है। हाँ, संतान संबंधी, करियर संबंधी, विद्या संबंधी आपको खुशखबरी या संतान किसी एक्टिविटी में शरीक होगी, उसमें उनको कोई अवार्ड कुछ मिल सकता है, वो अक्टूबर के महीने में आपको नजर आएगा। यानी संतान की विद्या के लिए अक्टूबर का महीना अच्छा है, संतान को कोई लाभ बेनिफिट कराने वाला महीना है, संतान की करियर के लिए अक्टूबर का महीना अच्छा है क्योंकि मालव्य योग बना है। इसी प्रकार से विद्यार्थी स्टूडेंट के बारे में बात करें तो स्टूडेंट का करियर के लिए अक्टूबर का महीना धन के लिए बहुत अच्छा नज़र आएगा। शुरुआती तीन तारीख से ही आपको करियर में अच्छा रिजल्ट मिलेगा। धन संबंधी जो रुकावट है, धन आ नहीं रहा है, धन बचत नहीं हो रहा, धन का कोई लाभ नहीं हो रहा है स्टूडेंट को, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होती हुई तीन अक्टूबर के बाद नजर आएगी। और तीन अक्टूबर से इकतीस अक्टूबर तक खूब धन आपको आएगा। जो समस्याएं स्टूडेंट के साथ चल रही है उसके साथ भी आप वो समस्या का समाधान भी होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि यहाँ पर भी मालव्य योग का स्टूडेंट पे प्रभाव रहेगा। साथ ही साथ लव पार्टनर के साथ में या मित्रों के साथ में पार्टी और फंक्शन और जश्न भी मनाने वाले हैं, तो विद्यार्थियों के लिए एंजॉय वाला भी महीना रहेगा और धन के लिए भी अच्छा है। सबसे पहले हम सुनीता जी से ये पूछेंगे कि ज्योतिष से कुछ लाभ होता है कि नहीं होता। आप काफ़ी सालों से हमसे जुड़ी है, कुछ लाभ होता है कि नहीं होता? आपने बहुत सारे लोग भी हमें भेजे हैं, उनको लाभ हुआ कि नहीं हुआ, आप बताइएगा।
गुरु जी को सादर चरण स्पर्श। मैं गुरु जी से 20 साल से जुड़ी हुई हूँ और कम से कम आ, मेरे साथ के 20 से 25 लोग गुरु जी के पास आए हैं। उनको हमें ही नहीं, उनको सबको लाभ हुआ, किसी की बेटी का, किसी के बेटे का, किसी की अपनी पर्सनल प्रॉब्लम सब।
बात करें मिथुन राशि वाले उनकी जो नौकरी करते हैं तो नौकरी में भाई मालव्य योग बन रहा है, तो कहीं ना कहीं मालव्य योग से चार बड़े लाभ आपको मिल सकते हैं अक्टूबर में। पहला देखा जाए किसी काम में आपका चयन हो सकता है, उसके योग नजर आ रहे हैं। सीनियर द्वारा या सीनियर आपको कुछ ना कुछ सहायता देते हुए नजर आएंगे। सीनियर की कृपा दृष्टि से आपके कुछ काम सक्सेसफुल होते हुए नजर आएंगे। साथ ही साथ आपके पद वृद्धि के भी अक्टूबर के में सात अक्टूबर के बाद योग बनते हैं। साथ ही साथ पाँच तारीख से लेकर उनतीस अक्टूबर तक खूब ज़बरदस्त रिकॉर्ड तोड़ आपकी परफॉर्मेंस रहेगी, अच्छी सेल रहेगी, आप अपनी भी अच्छी सेल करेंगे और मित्रों की भी हेल्प करते हुए नजर आएंगे। यानी सेल के मामले में भी अक्टूबर का महीना मालव्य योग के कारण अच्छा है। साथ ही साथ मित्रों के साथ में पार्टी फंक्शन में जाने का भी मौका मिलेगा। यानी कुल मिला के नौकरी के अंदर अच्छा इंक्रीमेंट भी नजर आएगा, अच्छा गिफ्ट भी मिलेगा, अच्छी सेल भी होगी। अक्टूबर का महीना नौकरी वालों के लिए अच्छा है। अब बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। तो दाम्पत्य जीवन के स्वामी गुरु है, गुरु वक्री हो जाएंगे कहीं ना कहीं अक्टूबर के महीने में। तो सबसे पहले लव कवल कपल यानी प्रेमी प्रेमिका के बारे में बात कर लेते हैं। तो कहीं ना कहीं उनके करियर के लिए ये अक्टूबर का महीना बहुत अच्छा है। करियर में पद धन में वृद्धि होगी गुरु वक्री के कारण। सबसे पहला उनके करियर में प्रॉब्लम को दूर कर रहा है। गुरु वक्री होने के कारण धन में वृद्धि हो रही है। स्थान परिवर्तन के योग नजर आ रहे हैं। जो पार्टनर कहीं पर रह रहा है, किराए पे रह रहा है, वो स्थान परिवर्तन के योग अक्टूबर में नजर आ रहा है। पार्टनर के साथ में आप हिल स्टेशन की यात्रा भी कर सकते हैं और पार्टनर आपको कोई गिफ्ट और आप पार्टनर को कोई गिफ्ट दे के खुश करने वाले हैं। यानी रिलेशनशिप बाउंडेशन बहुत अच्छी है। पति पत्नी के बारे में बात करें तो पति पत्नी का, हस्बैंड वाइफ का अक्टूबर का महीना बहुत अच्छा है। पार्टनर के साथ में कोई पूजा पाठ आप करेंगे, घर के अंदर भी कर सकते हैं, पार्टनर के साथ में तीर्थ यात्रा में जा सकते हैं और पार्टनर के साथ में खूब वस्त्र, खूब गहनों की खरीदारी करेंगे या पार्टनर के लिए आप खरीदेंगे, उसके योग बनते हैं। पार्टनर को खुश करने का पूरा प्रयास मिथुन राशि वाले अक्टूबर में करेंगे। साथ ही साथ पार्टनर यदि आपका वर्किंग है तो उनके पद धन में जबरदस्त वृद्धि अक्टूबर में गुरु वक्री के कारण आ रही है। और पार्टनर का धन से संबंधित, प्रॉपर्टी से संबंधित, सरकारी कोई रुका हुआ काम है, कोई न्यायालय में रुका हुआ काम है, वो उसमें भी कुछ ना कुछ हल, कुछ ना कुछ खुशखबरी मिलती हुई नजर आएगी। तो चाहे प्रेमी प्रेमिका हो मित्रों, चाहे पति पत्नी हो, कहीं ना कहीं अक्टूबर का महीना लाभकारी है। अब बात कर लेते हैं उनकी जो मिथुन राशि वाले अपना काम करते हैं, अपना व्यापार करते हैं, दुकान चलाते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं, तो कहीं ना कहीं दसम भाव के स्वामी गुरु हैं और गुरु अक्टूबर में वक्री हो जाएंगे, वृषभ राशि में वक्री हो जाएंगे। जबरदस्त अक्टूबर का महीना आपका रहेगा। पहला, आपको नया कोई कॉन्ट्रैक्ट किसी कंपनी के द्वारा मिल सकता है।
काम में आपके ज़बरदस्त तेज़ी आ जाएगी। तीसरा देखा जाए तो नया कोई काम, नया कोई प्रोडक्ट आप लॉन्च कर सकते हैं अक्टूबर के महीने में, और ऑफिस में कुछ रेनोवेशन के योग भी, साज सज्जा के योग भी बन रहे हैं। तो कहीं ना कहीं देखा जाए व्यापार, फैक्ट्री, दुकान के लिए अक्टूबर का महीना तेज़ी वाला रहेगा। साथ ही साथ देखा जाए तो अक्टूबर में बारहवें भाव में गुरु वक्री हो रहे हैं, वृषभ राशि में वक्री हो जाएंगे, 9 अक्टूबर के बाद वक्री हो जाएंगे। तो कहीं ना कहीं मिथुन राशि वालों के जो सरकारी रुके हुए काम है वो हल होते हुए नजर आ रहे हैं। कोर्ट से संबंधित कुछ काम आपके हल, कुछ रिलीफ आपको मिलेगा। विदेश से संबंधित आपको इनकम या विदेश से संबंधित काम में आपको लाभ होगा। यानी बारहवें में गुरु का वक्र होना मिथुन राशि के लिए वंडर वंडरफुल रहने वाला है। तो मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।